चार मार्च की शाम करीब साढ़े सात बजे लगभग बस स्थानक परिसर स्थित सुलभ शौचालय शौच करने के लिए गए एक वृद्ध को उसी समय उन्हें अचानक तीव्र हृदयघात आने से उसकी मृत्यु हो गई। इस हादसे से मौके पर खलबली मच गई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार सामने चिचपुरा निवासी वृद्ध दौलतराव श्रीपतराव कोठरे, जिन्हें दिल की बीमारी थी, जिसका इलाज भी जारी था, वह इससे पहले भी हृदय आने की खबर मृतक के परिजनों पुलिस को देने से घटित मामले की सच्चाई उजागर हुई। तिजपुरा निवासी मृतक दौलतराव श्रीपतराव कोठेरे को शाम करीब साढ़े सात के करीब शौच लगने से वह बस स्थानक स्थित सुलभ शौचालय पहुंचे, पर शरण करने के काफी देर तक वृद्ध बाहर ना निकले। देखकर दो बार दरवाजा खटखटाया गया, फिर भी कोई प्रतिसाद ना मिलता देख कुछ लोगों ने घटित ना हो इस वास्तव से सावनेर पुलिस तथा हिते ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ को खबर मिलते ही थानेदार मारुति मुरुड़, हवलदार राजेंद्र यादव, हित ज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ आदि ने घटनास्थल पहुंचकर उक्त शौचालय का दरवाजा तोड़कर मृतक दौलत राव श्रीपत राव कोठेकर के परिजनों को घटना की जानकारी देकर शव को घटनास्थल पंचनामा कर शव विच्छेदन हेतु ग्रामीण स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर रवाना किया। मृतक के परिजनों ने उन्हें दिल की बीमारी होने की तथा उनका इलाज शुरू होने की जानकारी दी तथा शव विच्छेदन न कर कर उनके शव को सौंपने की गुजारिश सावनेर पुलिस तथा डॉक्टरों से की, जिसके चलते परिजनों ने उक्त घटना को नियति का फेर मानकर शव विच्छेदन न करने को लिखित विनती पर मृतक के परिजनों को उनका शव अंतिम संस्कार हेतु सौंप दिया गया है। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढुंडेली की रिपोर्ट।